चलिए, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, आंसर दीजिए जल्दी से। क्या सेंटेंस है? He is rich enough for buying a new car वह एक कार खरीदने के लिए पर्याप्त अमीर है, काफ़ी अमीर है। ठीक है, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगर आपको लगे नो एरर है तो आप फोर्थ ऑप्शन चुने। बाकी ए बी सी ए आपका ही इज़ है बी है रिच इनफ शी है फॉर बाइंग ए कार ये पूरा पोर्शन आपका सी पार्ट होगा। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ध्यान से सुने। यहाँ पर आंसर है रिच एनफ या कोई ऐसी चीज़ ऐसी यहाँ पर नहीं है जो बाइंग आईएनजी को ट्रिगर कर रही हो। दैट मीन्स यहाँ पर जीरंड की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको सिंपली जीरंड हटा करके यहाँ से इन्फिनेटिव का यूज़ करना है। और इन्फिनेटिव क्या होता है? टू प्लस वर्ब की first form that means to buy to buy आपको यहाँ पर लगाना होगा फोर बाइंग के स्थान पर, तब जा करके फोर भी हटाना होगा। फोर बाइंग के स्थान पर तब जा करके सेंटेंस सही होगा। He is rich enough to buy a new car ठीक है? ध्यान देंगे, यहाँ पर जीरंड को ट्रिगर करने वाली कोई खास चीज़ नहीं थी। तो कौन से चैप्टर से ये पूछा गया? ये तुम्हें नॉन फाइनाइट वर्ब्स के चैप्टर में पढ़ाई थी चीज़। ठीक है? चलिए।